नमस्कार दोस्तों, मैं निधि पंचोली, पेशे से आईटी प्रोफेशनल हूँ और फिलहाल परिवार को और खुद को समय देने के लिए स्टे एट होम मॉम। दोस्तों, कविता भावनाओं के अतिरेक का परिणाम है और आप सब उन चुनिंदा लोगों में से हैं जो आज के इस दौर में कविता सुनते हैं और समझते हैं। तो आप सभी को सबसे पहले मेरा अग्रिम धन्यवाद। मेरी कविता का शीर्षक है अहंकार और प्रेम। तो मैंने कल्पना की है कि मानव शरीर जिन जिन चीज़ों से मिलकर बना है, वो सारी चीज़ें शरीर से आपको अपना इंपॉर्टेंस, अपना महत्व बता रही हैं। तो सुनिएगा ये वार्तालाप। मानव तन के घटकों का सुनो वार्तालाप, महानता बखानते सारी अपने आप, महानता बखानते सारी अपने आप। जल बोला, मैं तुझ में आधे से अधिक, मेरे बिना तू कुछ नहीं पथिक। रक्त की आवाज आई, मुझ बिन तू पल में धराशाई। मस्तिष्क कहता, मुझ बिन तेरा क्या मूल्य। श्वास झट से बोली, मुझे मत भूल। आत्मा बोली, मैं जीवन हूं। प्रेम ने कहा, किंतु मैं सृजन हूं। सब पर भारी अब थी अहंकार की बारी, सब पर भारी अब थी अहंकार की बारी। धीरे से अंगड़ाई ले बोला, जो मैं हूं तुम सब कुछ नहीं, जो मैं हूं तुम सब कुछ नहीं, मेरा प्रवेश दमन है तुम्हारा। एक बार अगर अहंकार, ईगो अंदर आ गया तो धीरे धीरे सब कुछ खत्म होने लगता है। तो मेरा प्रवेश दमन है तुम्हारा, न रक्त न श्वास न आत्मा न प्रेम, ये मैं हूं और ये सब मेरा ही है खेल। मैं अहंकार का पर्याय, ये सब, ये मैं हूं और ये सब मेरा ही है खेल। क्या भूल गए वो हिरण्यकश्यप और स्वपुत्र घात का हट। आप सभी ने भक्त प्रहलाद और हिरण्यकश्यप की कहानी जरूर सुनी होगी। तो क्या भूल गए वो हिरण्यकश्यप और स्वपुत्र घात का हट। न मैं होता तो क्या होता सीता हरण, महाभारत का युद्ध या द्रौपदी का चीरहरण। कैसे तू मेरी शक्ति पर सशंकित, न जाने कितने युद्ध दिखा चुका रक्त रंजित, न जाने कितने युद्ध दिखा चुका रक्त रंजित। करोड़ों आत्माओं को मारकर, प्राणों को हरकर अपना प्रलय दिखा चुका हूं और प्रेम को अनगिनत बार अपना ग्रास बना चुका हूं, प्रेम को अनगिनत बार अपना ग्रास बना चुका हूं। तो ये थी अहंकार और प्रेम की दास्तान। और दोस्तों, अभी जो चल रहा है, हम लॉकडाउन में हैं, कभी नहीं सोचा था ऐसा समय आएगा। तो जब ये शुरू हुआ तो मेरे मन में जो आया, मैंने उसे कविता में पिरोया है, आप सभी के साथ साझा करती हूँ। भागती दौड़ती थी जिंदगी थम सी गई है, भागती दौड़ती थी जिंदगी थम सी गई है, ऐसा नहीं कि ज़रूरी काम नहीं हो रहे, पर यह सच है कि जो ज़रूरी है सिर्फ़ वही हो रहे हैं। ज़िंदगी पर लगे लीन कॉन्सेप्ट्स और सारी गैर ज़रूरी चीज़ें हट गई अचानक। सारी गैर ज़रूरी चीज़ें हट गई अचानक और ज़िंदगी में सिर्फ़ जान अहम हो गई अचानक। ज़िंदगी में सिर्फ़ जान अहम हो गई अचानक। सोचा ना था ये पल भी आएगा कि बैठे बैठे वो मूवी देखा ना याद आएगा। अब सारी छोटी छोटी खुशियाँ याद आ रही है। तो सोचा ना था ये पल भी आएगा कि बैठे बैठे वो मूवी देखा ना याद आएगा, लौटते हुए वो झुमकियाँ खरीद लाना और नुक्कड़ से गोलगप्पे खाकर घर लौट आना। हर कभी उठकर शॉपिंग को चले जाना, बच्चों का खेलना, उनके झगड़े सुलझाना, हर शाम दोस्तों के साथ वो गप लड़ाना और याद आने पर यूँ ही कभी मायके हो आना। आसान सी दिखने वाली इन सब चीज़ों का अब लग्जरी बन जाना। आसान सी दिखने वाली इन सब चीज़ों का अब लग्जरी बन जाना याद आता है कुछ दिन पहले का वो प्यारा सा अफसाना। याद आता है कुछ दिन पहले का वो प्यारा सा अफसाना, अब वक्त का तकाजा है, अपना घर ही हो ठिकाना। कोई कसर ना छोड़ें, हर कायदा है अपनाना और मिलकर साथ लड़ें, वक्त नहीं है गवाना। और देखिए हर चीज़ में कैसे पॉजिटिविटी होती है कि मैं खुश हूँ, मैं खुश हूँ कि कोई शहर से बाहर नहीं, मैं खुश हूँ कि कोई शहर से बाहर नहीं, सब पास है, दूरी का एहसास नहीं। ये जो वक्त है, ये भी निकल जाएगा, ये जो वक्त आया है, ये भी निकल जाएगा। इम्तिहान है, डट कर मुकाबला करो, ऊपर वाला जल्द ही सुनहरी सुबह लाएगा। आशा है आप लोग इस सबसे कनेक्ट कर पाए होंगे इस कविता से। और चार पंक्तियों के बाद अपनी वाणी को विराम दूँगी। सुनिएगा कि कितने भी तेज हो कदम, कुछ तो छूट ही जाता है। कितने भी तेज हो कदम, कुछ तो छूट ही जाता है। लगता है उम्मीदों की रफ्तार बहुत है। और ये दुनिया तो कब की खत्म हो जाती, ये दुनिया तो कब की खत्म हो जाती, मगर लोग यहाँ इश्क में गिरफ्तार बहुत हैं। धन्यवाद।